पटना और अंगाबाद मुख्य मार्थ पर अमहरा गोबर्धन बावा के पास एक अनियंत्री ट्रक ने विप्रिद दिशा से आ रही कार में जोरदार खतकर मार दी जिससे कार पुल पर बनी रेलिंग को तोड़ते हुए गढ़े में चागिरी हाथसे के बाद कार धूदू कर जलने लगी बतादे की घटना की समय कार में चार लोग सवार थे किसी तरह से तीन तो बाहर निकल आए पर चालक नहीं निकल सका जिससे कार में ही जुलस कर उसकी मौत हो गई वहीं तीनों घायलों को बिहटा के एक निजी अस्पताल में भरती कराया गया जहां एक ने दम तोड़ दिया तो वहीं हाथसे के बाद टकर मार का ट्रक चालक गाड़ी के साथ फरार हो गया वहीं मृतिकों की पहचान विहटा के कंचनपुर निवासी के कन्य लाहा अंसारी के पुत्र अंच और कार मालिक नंद किशोर के रूप में हुई है बतादे की कार में सवार मृतिक नंद किशोर अपने बेटे भतीजे और चालक के साथ गया में अपनी भतीजी की शादे में शामिल होकर लोट रहे थे और दर्दनाग हाथसा हो गया पंजाब केसिरी टीवी के लिए पटना से संजीव की रिपोर्ट